विराट जी आपका तो नाम भी विराट और काम भी विराट आप दुबईज में से आज समय निकाला और वहाँ तो ये खेल आपका बड़ा तनावपुड रहता है उसमें भी आपने और अपनी भाग दोड़ बरी जिन्द्गी में अभी जो फिटनेस रूटीन फॉलो करते हैं मैं जुरूर चाहूँगा देश भी जानना चाहेगा क्योंकि नवजवान आपको आपके हर गतिविती को देखता है यह आपको कैसे मदद करता है पहली बात तो बहुत बहुत धन्यवाद सार यहां पे हम सब को बुलाने के लिए एक सब लोगों ने फिट इंडिया मुव्मेंट के बारे में बात करी और इसके फाइदे इसके लाब हमको रोज अपनी डेली लाइफ में किसी ना किसी तरीके से दिखते हैं सब ने अपने बहुत अच्छी बाते रखी बहुत इंस्पिरेशनल उनका भी काम रहा है उनकी जर्नी रही है पिछले कुछ सालों में मैंने भी बहुत अब्सर्व किया है और मेरे खुद की एक्सपिरियंस में सर एक ट्रांजिशन एक्सपिरियंस करने को मिला मुझे कि जिस पीडी में ह खेलना शुरू हुए और जो उस समय खेल की हमारी डिमांड्स थी बहुत तेजी से बदली एक समय के बाद और मुझे ये एक्सपिरियंस हुआ कि जो एक हमारा सिस्टम बन चुका था हमारा एक रूटीन बन चुका था वो हमारे खेल के डिमांड्स के लिए सही नहीं था औ और उसे बदलना जरूरी था, क्योंकि हमारा खेल बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा था, और मुझे ऐसा महसूस हुआ कि हम कुछ fitness के point of view से पीछे छूट जा रहे थे, हमारी skill में कभी कोई problem नहीं थी, तो एक स्वामी जी ने भी बात रखी, आपने भी बात करी, मिलिंजी ने भी पहले बताया, एक जो self-realization की बात है, कि आपको खुद से realize हो कि मुझे क्या बदलना है अपने अंदर, तो मुझे वो एक समय पे खुद भी experience हुआ कि नहीं, fitness जो है वो priority होनी चाहिए, और अगर मैं आपको honestly बताऊं, तो पहले खेल को अच्छा करने के लिए fitness मैंने शुरू करी, लेकिन आज अगर practice मिस भी हो जाए, तो मुझे इतना खराब नहीं लगता, लेकिन अगर fitness session मेरा मिस हो जाए, या activity मिस हो जाए, तो मुझे जादा खराब लगता है, तो इसके फाइदे जो है सर, आपको यह जो नया मंत्र जगा, तो दिल्ली के छोले भटूरे कोई बहुत दुखताड होगा? बहुत ज़्यादा सर, मतलब जो अभी हमने थोड़ी देर पहले बात करी कि हमारा जो नेटिव डायेट है, जिस रीजन से हम आते हैं, उसका जो हम वो खाते हैं, उससे कभी मैंने, कभी experience नहीं किया कि health issues हुए हो या किसी को कोई बिमारियों का सामना करना पड़ा हो, मेरी खुद के experience में मेरी नानी मैंने बहुत समय तक देखा, इतनी ज़्यादा उमर में भी उनकी health हमेशा ठीक रही, हमेशा उन्होंने घर का simple खाना खाया, तो मैं जब बढ़ा बड़ा तो शेहरी खाना मतलब बहुत ज़्यादा भार का खाना होता था, खेलने कुदने जाते थे तो आते जाते बहुत सारी चीज़े ऐसी खाली कि जो health point of use अच्छी नहीं है, तो डायेट का भी एक बहुत बड़ा contribution था, जो discipline नहीं था, तो फिटनेस, फिजिकल फिटनेस और डायेट दोनों चेंज करना पड़ा सर, उसके वज़ा से ही चेंज़े आने शुरू हुए, और मैं इस चीज़ से इसलिए रिलेट कर पाता हूँ, क्योंकि जैसे हमारे खेल में चेंज़े आए, आज की life की भी demands बहुत ज़ादा हो गए हैं, बहुत hectic हो गए यह life, तो अगर हम अपनी fitness को उस space के साथ नहीं रखेंगे, सिंक में नहीं रखेंगे, तो हम पीछे चूटते चले जाएंगे, तो अगर हम लोग अपनी fitness को नहीं improve करते, तो हमारे खेल में भी आज हम बहुत पीछे चूटते चले जाते, क्योंकि आप सिरफ अपनी skill पर depend नहीं कर सकते, कि आपका जो mental strength है, वो आपका शरीर कितना तंदरुस्त है, और आपका दिमाग कितना तंदरुस्त है, उस दोनों का एक combination साथ में चलता है, तो अगर मेरा शरीर सपोर्ट नहीं कर रहा है, जो मेरा दिमाग सोच रहा है, तो मैं जो करना चाहता हूं, मैं नहीं कर पाँगा, तो मुझे चूटे-चूटे कीज़ करने का भी चैलेंज रहता होगा, और इतना बड़ा काम करने का भी चैलेंज रहता होगा, उसको कैसे एंडल करते हैं? सर मैंने अभी जो अपने अनुभव में मैंने ये चीज एक्सपीरियंस करी है वो ये है कि खाने के बीच में समय देना बहुत जरूरी है हम लोग बहुत बार खाते हैं और फिर बड़ी मील के बाद वो छोटा पुटा खाते चले जाते पूरा दिन तो वो जो हमारा सिस्टम है उसको कहीं प्रोसेस करने का मौका ही नहीं मिलता खाने को और रात तक हम खाते चले जाते तो मैं जब छोटा भी था तो साड़े-क्यार करने के लिए आप खा रहे हैं तो उसके लिए अविर नेस बहुत जरूरी है कि आप किस वजा से कर रहे हैं अप अपने आपको ओवरराल विड़ा ने के लिए कर będą आफिर सिर्फ वेंत लॉस के लिए कर रहे हैं जैसे अभी र्जूता जीने ने बोला तो प्रिप्रिorkती ब को भी यह तेस्स किरवाना पड़ता है कि आपको छुटी होती हो और यह तेस्स होता क्या है क्या क्या करना पड़ता है कि सर्थ यह बहुत जरूरी था अगर आप ग्लोबल फिटनेश लेवल्स की बात करें तो बाकि टीमों से हमारा लेवल अभी कि कम है और हम चाहते हैं कि वो लेवल हम उपर लेके जाएं जो एक बेसिक करना बहुत जरूरी होता है और उससे क्या होता है सर ओवराल एक जो फिटनेस लेवल है टीम का बढ़ेगा जैसे टेस्क्रिकेट में हमारा बहुत बार होता है कि आप थके हुए हैं तीसरे दिन आके आपको जैसे हमारे फास बोलर्स है आज की डिट में वो दुनिया में सबस हम लोगो जरूर्य जो आता है जहां पर शरीट ठक जाता है और तीम को आपकी जरूरत है में परफॉर्मन्स जो है हमारी डिप हो जाती ती और दूसरी टीम जीद जाती थी आज की रेट में हमारे वाज़े से हम वह जरूरी समय में उस चीज़ को कैपिट्लाइस कर पा रह तो एक सर बेंचमार्क इलीट स्पोर्ट्स में होना जरूरी है उससे एक फिटनेस में देख रहा हूं कि आपका टाइम मेनेजमेंट तो ही है लेकिन फिर भी आपकी अक्टिविटी इतनी नजर आती है मैं मैं भी कभी कभी फॉलो करता हूं कभी ठकान नहीं लगती कि आपको सर्थ थकान अगर मैं honestly आपको बोलूं थकान हर किसी को होती है अगर आप physical effort करेंगे तो थकान होगी लेकिन अगर आपका lifestyle अच्छा है अगर आप खा अच्छा रहे हैं अगर आप fitness regularly कर रहे हैं आपकी recovery अच्छी है तो आपकी sleep अच्छी है sleep patterns अच्छे है तो आपकी recovery तेज होगी तो अगर मैं ठक रहा हूं और एक मिनिट में मैं दुबारा रेड़ी हो जा रहा हूं तो वो मेरा प्लस पॉइंट है तो आइटिंक वो मैंने एक चीज एक्सपिरिंस करी जो बहुत जरूरी हो जाती है आपका ओवराल झालवी हो जाइब लेड़ी हो जाती है आपका जिए कर्णा से पाल टालव जाया है तो कि एक बाम करेण